जादेशाम जी क्या प्रेस कॉंफरेंस करके क्या कहने हैं याज इवल एक संदेज देना था राहूल जी सर उपर तम तो वारत की भी का बहुत-बहुत धन्डवाद क्या आप लोग हमें समय समय पर बड़ा अभी से सायोग देते रहते हो आगामी 29 अक्टूबर को अनूप व भूगती वैवाइक परिचे सम्मेलन होने जा रहा है उसको उसके लिए जो प्रेस कॉंफरेंस थी और उसी के लिए आप लोगों की हमने मदद ली थी कि आप उसका अधिक साधिक परचार करो जिससे की अधिक से अधिक परिवारों में यह संदेश जाए और अधिक से अध के लोगों का इसमें भलाई हो सके बला हो सके और उस दिन के आयोजन की सूचना थी कि बई सभी लोग उस दिन अधिक सदिक संक्या में अपने पूरे परिवार के साथ जितने भी रजिस्टेशन होए हैं उनको आमान किया था कि बई अपने पूरे परिवार के साथ आए देख इनके लिए ये बताया गया था कि किस तरह से हमारा योजन है, सुभे साड़े आठ बजे हमने पूजन बगवान परशुराम जी की आरती और पूजन की वेवस्ता रखी है, नौ बजे से कारेकरम सुरू हो जाएगा, दो फैर को एक बजे बोजन की वेवस्ता, सबी लोग खटा साथ बैटकर भोजन करें और शाम को चार बजे पुस्तक जो वहवाइक परिचे संविलन के लिए पुस्तक संग्रहित किये हमने उसका विमोचन किया जाएगा, पौशिक जी अभी तक कितने हमारे पास रजिस्टेशन हो जाएगा, हमारे पास लगबग लगबग जो खर्चा खर्चा नहीं है, समाज के सभी परभुद्ध लोग हैं, आपस में मिलकर इस कार्ये को कर रहे हैं, और यह आपको पताईए कि अमने इस बार जो है ज्यादा चंदा वंदा इखटा करने का परियास नहीं किया, क्योंकि हमारे जो संस्था के भी और वैसे भी हमारे म इत्रगन जो ब्राह्मन बंदू हैं, बड़े संपन्य हैं, अपनी अपनी तरफ से जैसा भी सायोग है, वो खुद ही कर रहे हैं, तो कोई ऐसी प्रोब्लम नहीं है, सब भगवान परश्वराम जी के किरपा से सब काम बढ़िया हो रहे हैं, कितने बज़े से शुदू हो ज जाएगा, और शाम को चार बज़े तक जो है, वेवाइक परिचे सम्मिलन लगाकार चलता रहे हैं, तो क्या अपील करेंगे, अपील ही है कि अनुप सिंग वाटिका में 29 तारिक को 29 अक्टूबर को ये खारे का जो हमारा परिचे सम्मिलने इसका आयोजन होने जा रहा है, इसमें जादे से जादा लोग पहुचे हैं और इस रवस्ता का पूरा लाव उठाएं